का है यदि हम सोडा को 30.25 से multiply करेंगे तो 484 स्केर याड आता है और जब हम इसका कब्जा रेने के कब्जे में सिर्फ 25 फिट शेंच आया फ्रंट के ऊपर रोड के रोड साइड और पिछे नभी बिटा है तो ये मौके पर जागे 455 स्केर याड आ रहे है अब ये इसका मतलब ये हो गया इसमें 29 गज जमीन कम है रिजिश्टी ज्यादा की हो रही है और मौके पर कम है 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 तो दौर्टव प्रपर्टी गुल गुल चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूं राजबन सिंग माली रियल स्टेट मेंटर रियल स्टेट बुक्स का ओथर आज का टॉपिक इंपॉर्टेंस ओफ डिमार्केशन ओफ प्लॉट या लेंड यह क्यों जुरूरी है हमने निशान दहीं लेनी है जब प्लॉट लेना शुरू करते हो आप तो डेफिनेटली आपको उसको नापन पाई करके निशान दहीं लेनी जुरूरी है अब यह मैं प्लॉट लिखा है एरिया उपलॉट जो है जिस्टी में 484 सकेट याड है मतलों सोड़ा मरले का प्लॉट है सोड़ा मरले का मज़ेदी सोड़ा को एक मरला 30.5 है यदि हम सोड़ा को 30.25 से मुल्टिपलाई करेंगे तो 484 सकेट याड आता है और जब हम इसका कब्जा रेने के कब्जे में सिर्फ 25 फिट शेंच आया फ्रंट के उपर रोड के रोड साइड और पिछे नबे बिटा आया तो यह मौके पर जागे 455 सकेट याड है अब यह इसका मतलब यह हो गया इसमें 29 गज जमीन कम है रिजिस्टी ज्यादा की होर की है और मौके पर कम है अब यह पर्जाबदी जो हमारी ट्रेनी है कल उन्होंने यह प्रेंट आट किया कि एसे ब्रॉड को कैसे दिल के जाए तो डेफिनेटली मेरे मन में आया कि जो मेरे व्यूर्स हैं यूट्यूब पर उनके उनके साथ भी यह बात क्लियर होनी चाहिए तो अब यह चारसो चारसी स्के सके यार्ड की जिस्ट्री कराता है जो सैलर है कि 455 स्केर यार्ड है तो आप 465 स्केर की जिस्ट्री कराओ और हमें कब vos दे लेकिन हमूँ और चार्सो च्रासीरा की ही और जो जैसे ने 400 पंद्व कका यह पेयमेंट 455 धिक स्कार्ट प्रस्वी देनी चाहिए घ्यूचनिक करेगी उसके नाम पर रहेगी वह काग्जों में रहेगी फर्द जमाबंदी साथ बारा जो भी आप नकल रेश जो भी बनते उसमें खड़ी देगी तो वह कल को कोई चाहे तो आपके साथ पंगा ले सकते हैं कि मेरी जमीन यहां निकल रही है और चाहे हो कुछ में नहों लेक जो उसको पेमेंट है चारसो पच्छ बन गरी की हो यदि आप सेफ ने नशाते हो यह कल सवाल था और सवाल का जवाब यह है कि जितनी मौके की लिश्टी है रिश्टी सारी कुराने जाहिए और पेमेंट आपको मौके के हिसाब से देना जाहिए नहीं तो कल को को कोई उल जो सकता है इसमें हो सकता है आप किसी चक्र में भाज़ा हो में हमें ध्यान रखना बहुत जरूब्री क्यों यह जमीन ही तकरीबन एक लाख से ज्यादा रपे घज की जमीन है मतलब ये कम से कम ज्यादा नहीं तो 29,00,000 अर्वेगा फर्क पड़ेगा पहले वि मैंने एक जीर कपर में प्लॉट बताया था जो उसमें मौके पे 160 का जमीन कम थी और 58,000 पे गज में जमीन भीकिवी थी तो 160 को यदि हम 64 से मल्टिपले करें 96,00,000 अर्वेगा पर्क है तो द मतलब डीर करना है और बहुत ही ध्यान से इनको क्लोज करना है ताके आप आने माले टाइम में आपके साथ कोई ऐसी कटबड़ ना हो सके आज के लिए इतने वीडियो अच्छी लगे लाइक करना शेर करना इसके उपर चाच्चा करना और बहुत जल्द एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने होंगा तब तक आप बने रहें चैनल के साथ सब्सक्राइब करके गंड़ी वाला पटन दबादो स्वाल हो कमेंट ब हुआ उपके लिए लगे भीजोंगा झाला झाला शेर करने हो तक बता दॉपिक लिए तक बताफ करना पर आपके ले जए.